सात्विक भोजन का ना हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान है, तो हमें सात्विक भोजन ही करना चाहिए। कुछ इसी तरह की रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू की। मैंने यहाँ चार आलू ले लिए हैं, मीडियम साइज़ के, बॉईल कर लिए हैं पहले से ही, और अब इन्हें ना कट कर लेंगे पार्ट्स में, जैसे कि छोटे-छोटे, ज़्यादा बड़े भी नहीं करेंगे। Navratri स्पेशल ये रेसिपी है, व्रत के दिनों में खा लीजिए या वैसे भी अगर आप इसे खाओगे ना बिना व्रत के भी तो बहुत टेस्टी लगती है। बहुत ही साधारण तरीके से आज इस सब्जी को हम बनाएंगे, मिट्टी के बर्तन में बनाएंगे। बिल्कुल साधारण तरीके से सब्जी हम बनाएंगे, फिर भी बहुत ही टेस्टी और चटपटी सब्जी हमारी बनकर तैयार होगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये देखिए, मैंने चारों ही आलू को ऐसे कट कर लिया है छोटे-छोटे टुकड़ों में, ज़्यादा छोटे भी नहीं किए हैं। मिट्टी की कढ़ाई मैंने ली है, यहाँ दो टेबलस्पून जितना मैंने देसी घी गाय का डाल दिया है। घी के मेल्ट हो जाने के बाद यहाँ मैं एक चम्मच जितना जीरा डाल दूँगी, ये देखिए। और जीरे के साथ ही मैंने यहाँ तीन चम्मच जितने पीनट्स डाल दिए हैं। ये कच्चे पीनट्स ही हैं, ये देखिए। और इन्हें अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ ना गैस का फ्लेम आप लो ही रखिएगा। थोड़ा सा टाइम हाँ लगता है मिट्टी के बर्तन में बनाने में, लेकिन जो खुशबू आती है ना, जो भी चीज़ हम बना रहे हैं वो आप एक बार बना कर देखिए, आप मतलब दीवाने हो जाओगे, कोई दूसरा बर्तन यूज ही नहीं करोगे जब एक बार आपने मिट्टी के बर्तन यूज करना शुरू कर दिया तो। मैंने बारीक कट करके मिर्च डाल दिया है हरी वाली, और साथ ही करी लीव्स डाल दिए हैं। ये अच्छे से जब भून जाए ना तो तब उस स्टेज पे हम जो आलू हमने बॉईल किए थे वो डाल देंगे। साथ ही मैंने ब्लैक पेपर पाउडर डाला है, काली मिर्च जो कि बहुत फ़ायदेमंद होती है आँखों के लिए भी। सेंधा नमक डाल देंगे क्योंकि फास्ट में सेंधा नमक ही यूज करते हैं ना, फास्ट वाला नमक यूज करते हैं। और साथ ही मैंने यहाँ हल्दी डाली है थोड़ी सी, और बिल्कुल हल्के हाथों से इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल हल्के हाथों से मिलाना है, नहीं तो जो आलू है हमारे बिल्कुल ही ऐसे मैश हो जाएंगे, तो देखने में भी सब्जी हमारी अच्छी नहीं लगेगी। ढककर बिल्कुल तीन से चार मिनट तक अच्छे से हम इसे पका लेंगे, ताकि जो भी हमारे मसाले हैं वो अच्छे से पक जाए और बिल्कुल अच्छे से हमारी सब्जी में रम जाए। अब देखिए, तीन से चार मिनट बाद हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। साथ ही मैंने यहाँ रोस्टेड पीनट्स का पाउडर लिया है, ये देखिए एक चम्मच भर के इसमें डालेंगे तो टेस्ट हमारा दोगुना हो जाएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मूंगफली को मैंने पहले ही भून लिया था और उसका पाउडर बना लिया, इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही जल्दी हमारी सात्विक सब्जी बन चुकी है आलू की और बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनी है। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिएगा, मिट्टी के बर्तन में जो हम कोई भी चीज़ें बनाते हैं ना, तो आधी बीमारियां तो वैसे ही शरीर की हमारी दूर हो जाती है। बहुत गुणकारी होते हैं मिट्टी के बर्तन। तो आप हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा मिट्टी के बर्तन ही यूज़ कीजिएगा। हाँ, थोड़ा बहुत टाइम मिट्टी के बर्तन में लगता है ज़्यादा बनाने में, बट जो टेस्ट आता है ना वो सारा टाइम आपको भुला देगा कि मैंने इतना टाइम लगाया। So thank you so much guys for watching my video. Thank you.